दोस्तों, प्रेमी के लिए तो लड़कियां कुछ भी कर गुजरती है, लेकिन यहाँ पे अपने भाई के लिए ऐसा पागलपन जबरदस्त। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका Alia Bhatt की मच एंटिसिपेटेड मूवी यानी कि दोस्तों जिगरा का रिव्यू। देखो भाई, इस मूवी को मैंने दोस्तों देख लिया है और आपको देखना है या नहीं वही बताने के लिए दोस्तों मैं आया हूं। यानी कि यहाँ पे दोस्तों हम लोग ईमानदारी से बात करेंगे कि जिगरा वर्थ वॉचिंग है या नहीं, क्या इसके लिए आपको ओटीटी का इंतज़ार करना चाहिए। तो गाइज यहाँ पे क्या आपको वो सिनेमेटिक एक्सपीरियंस मिलता है, यानी कि आप लोग इसको अगर थिएटर में देखोगे तो आपका पैसा वसूल होगा या नहीं, जानने के लिए वीडियो में बने रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो गाइज यहाँ पे आ, मैं मूवी का रिव्यू शुरू करूँ, आपको बताऊँ कहानी वगैरह कैसी है और क्या ये मूवी आपको देखनी चाहिए या नहीं। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे Alia Bhatt की बात करना चाहूँगा। Alia Bhatt Bollywood की वन ऑफ the finest दोस्तों एक्टर है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें उनकी रिसेंट मूवीज़ में उनका परफॉर्मेंस, तो आप लोग कह सकते हो कि यार उन्होंने, मतलब आप लोग ऐसा कह सकते हो कि यार बड़े बड़े स्टार्स जो करते हैं ना दोस्तों, उन्होंने वो सिंगल हैंडली खुद किया है। यानी कि अगर इनको हम लोग फीमेल स्टार कहें, फीमेल सुपरस्टार माफ़ करना, तो ये गलत नहीं होगा दोस्तों। वो समय समय पे अलग हटके लीक से मूवियाँ करती रहती हैं। चाहे आप लोग उनकी गंगूबाई में दोस्तों वो किरदार देखो, जीवंत कर दिया दोस्तों गंगूबाई का किरदार यहाँ पे Alia Bhatt ने, या फिर आप गली बॉय में उनका वो किरदार देख सकते हो, या फिर आ, मुझे गाइस याद है उड़ता पंजाब में उनकी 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 वो एक्टिंग, मतलब छाप छोड़ने वाली दोस्तों उनकी एक्टिंग है। और एक बार फिर से वो कुछ अलग हटके दोस्तों किरदार लेके आई हैं। यानी कि यहाँ पे Alia Bhatt इस मूवी में सत्या का किरदार निभा रही, जो अपने छोटे भाई अंकुल के लिए कुछ भी कर सकती है। तो गाइज यहाँ पे उन्होंने न केवल अपने कैरेक्टर को अच्छे से किया है, बल्कि हम लोग ये कह सकते हैं कि एक अच्छे कलाकार की निशानी यही है कि वो अच्छे से प्ले नहीं करता, उसको जीता है। यानी कि गाइज उन्होंने सत्या का किरदार लग रहा है कि खुद जिया है। तो यहाँ पे उनका जो परफॉर्मेंस है Alia Bhatt का, वो सबसे ज़बरदस्त है। आप लोग कह सकते हो कि यहाँ पे performance of the year Alia Bhatt ने दोस्तों कह सकते हैं कि एक बार फिर से साबित कर दिया है कि वो इंडिया की सबसे बेहतरीन अदाकारा हैं। तो गाइज यहाँ पे Alia Bhatt को फुल ऑन मार्क्स। लेकिन आखिर स्टोरी क्या है, ये मूवी कितनी इंगेजिंग है और आपको ये मूवी देखना चाहिए या नहीं। तो भाई साहब ये घिसी पिटी वो Bollywood की वैसी कहानी नहीं है जो एक्शन मूवी हमें देखने को मिलती है, यानी कि हीरोइन फंस गई है कहीं, हीरो आके उसको बचा लेता है। नहीं भाई, यहाँ पे भाई बहन के बॉन्ड की दोस्तों कहानी है, मतलब इमोशनली टच करने वाली दोस्तों स्टोरी है। यहाँ पे एक एक बहन अपने भाई के लिए किस हद तक दोस्तों जा सकती है, किस पागलपने से गाइज वो उसको बचाना चाहती है, आप लोग बेसिकली यही मान सकते हो। स्टोरी गाइज सिंपली आप लोग ऐसा कह सकते हो कि जो वेदांत रैना है यानी कि अंकुल, उसको फंसा दिया गया है। अब वो टॉर्चर कर रहे हैं और आखिर किस चीज़ के लिए गाइज उनको फंसाया गया है और यहाँ पे Alia Bhatt उनको बचा पाती है या नहीं, इसके लिए दोस्तों आपको इस मूवी को देखना होगा। और गाइज यहाँ पे कहीं ना कहीं जिस तरीके से प्रस्तुत किया गया है, प्रेजेंटेशन जो यहाँ पे देखने को मिलती है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, क्योंकि इसमें बहुत मज़ा है, इसमें काफ़ी ट्विस्ट, इसमें काफ़ी थ्रिल मोमेंट है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि Alia Bhatt, वेदांत रैना, इन्होंने अपना काम बहुत अच्छी ढंग से किया है। वेदांत रैना दोस्तों शांत रह के इमोशनली टच करते हैं, ऑडियंस दोस्तों उनके किरदार को मतलब रिलेट करती है। और कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे लगता है कि यहाँ पे जिस तरीके का स्क्रीन प्ले है इस मूवी का वो काफ़ी इंगेजिंग है। किसी भी मूवी की जान स्क्रीन प्ले होता है, पटकथा। तो गाइस पटकथा काफ़ी अच्छी है, यानी कि आप इस मूवी को देखते हो तो देखते रहते हो। यहाँ पे लास्ट तक दोस्तों ये मूवी कुर्सी में बिठाए रखती है और किसी भी फिल्म मेकर की जीत वहीं हो जाती है। वसन बाला जिन्होंने इससे पहले मर्द को दर्द नहीं होता या फिर मोनिका ओ my darling league से हट के दोस्तों मूवी दी है, उन्होंने एक बार फिर से ज़बरदस्त दोस्तों डायरेक्शन किया है। दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट हाफ है उसमें आपको काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलेंगे। सेकंड हाफ सुपर गाइस, आउटस्टैंडिंग, और स्पेशली लास्ट के वो गाइस 20 से 30 मिनट गाइस यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि climax one of the finest climax दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। इसका क्लाइमैक्स बहुत तगड़ा है और एक्शन सीक्वेंस की तो बात ही क्या की जाए दोस्तों। एक्शन को जिस तरीके से कोरियोग्राफ किया गया है तो एक्शन डायरेक्टर को भी दोस्तों यहाँ पे मानना पड़ेगा। आप लोग कह सकते हो कि जो एक्शन सीक्वेंस आपको देखने को मिलते हैं लास्ट में, और इवन दोस्तों यहाँ पे जेल ब्रेकर वाला जो सीन है, यानी कि जेल का गाइस जो सीन है, वहाँ के सीक्वेंस दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगने वाले हैं। यानी कि यहाँ जो एक्शन है वो भी वर्क करता है और विथ इमोशनल दोस्तों यहाँ पे क्लाइमैक्स में एक एक इमोशनल सीन है दोस्तों जो आपके आंखों में आंखों में आंसू ला देंगे दोस्तों, इस बात की गारंटी है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि यहाँ पे जिस तरीके की मूवी को वसन बाला ने दोस्तों बनाया है वो वैसे ही लीक से हट के दोस्तों मूवी बनाते रहते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने एक बार फिर से कुछ हट के दोस्तों यहाँ पे ऑडियंस को दिया है और मुझे लगता है कि ऑडियंस इसको बहुत पसंद करेगी। और मैंने गाइज यहाँ पे जिस थिएटर में इस मूवी को देखा है वहाँ पे लोगों ने लिटरली सीटी बजाई है दोस्तों। फीमेल ओरिएंटेड मूवी में लोग सीटी बजा रहे हैं तो आप लोग मतलब समझो कि भाई साहब लोगों को किस हद तक वो चीज़ें पसंद आई हैं। और भाई साहब यहाँ पे Alia Bhatt है तो अपने एनिमल की छाप तो छोड़ेंगी। वो जो गाइज ईटिंग वाला जो सीक्वेंस था आप लोग देखना कितना गजब तरीके से दोस्तों प्ले किया है Alia Bhatt ने। और गाइज सॉन्ग भी है इस मूवी में, और आपको पता है कि भाई वसन बाला होंगे और पुराने सॉन्ग हमें देख, देखने को ना मिले। यारी है ईमान और फूलों का तारों का सबका कहना है। गाइज यहाँ पे इन सॉन्ग को जिस तरीके से प्लेस किया गया है मतलब हार्ट टचिंग दोस्तों। यहाँ पे बहुत अच्छी सॉन्ग की प्लेसमेंट हुई है, ऐसा नहीं है कि कोई किसी भी गाने को कहीं भी दोस्तों डाल दिया गया है। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें इस मूवी को दोस्तों एक ख़ास मूवी बनाती है, एक यूनिक मूवी बनाती है। और वसन बाला एक बार फिर से दोस्तों बिल्कुल ही परफेक्ट मूवी लेके आए हैं हम लोगों के सामने। बीजीएम भी दोस्तों इस मूवी का काफ़ी तगड़ा है, जो कि एक्शन सीक्वेंस के साथ इवन इमोशनल सीन के साथ भी वर्क करता है। तो ये मूवी मुझे लगता है कि इस वीकेंड, इस दशहरा आपके लिए एक वर्थ वॉचिंग मूवी होगी, फैमिली के साथ देख सकते हो। इसमें कोई ऐसे वल्गर सीन नहीं है जो आपको डिस्टर्ब करें आपको फैमिली को। तो गाइस यहाँ पे भाई बहन तो स्पेशली जाना, क्योंकि यहाँ पे अपनी Alia Bhatt ने ऐसा जिगरा दिखाया है कि क्या कहने। तो गाइज़ ये मूवी मेरे हिसाब से एक मस्ट वॉच मूवी है। आपका क्या कहना है अगर आपने देख लिया, नहीं देखा तो सीधा थिएटर निकलिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।